Hello friends BKR Bholi kitchen recipe में आपका स्वागत है। आज हम घर पर हरी मिर्च, लहसुन और अदरक का अचार बनाएँगे। देख सकते हैं आप कितना सुंदर अचार बनकर हमारा तैयार हुआ है। देखने में जितना सुंदर है, खाने में उतना ही चटपटा है और तीखा भी है। क्योंकि इसे हमने हरी मिर्च से बनाया है तो ये काफ़ी तीखा अचार होता है और जिनको तीखा खाना पसंद है उनके लिए परफेक्ट रेसिपी है। तो चलिए देखते हैं इसके लिए हमें क्या चाहिए और कैसे बनाना है। तो सबसे पहले लेना है हमें हरी मिर्च। हरी मिर्च हमें कौन सा लेना है? हरी मिर्च हमें डार्क कलर वाला लेना है, जो कि अच्छे से पक जाते हैं। लाइट कलर का जो हरी मिर्च होती है वो कच्ची रहती है, उसका अचार ज़्यादा दिन तक स्टोर हम नहीं कर पाते हैं। तो डार्क कलर की हरी मिर्च लेनी है और हरी मिर्च लेते वक्त ध्यान रखें कि हरी मिर्च अच्छी होनी चाहिए, ताज़ी होनी चाहिए, डंठल उसके सड़े गले ना हो, नहीं तो अचार ख़राब हो जाता है, ज़्यादा दिन तक स्टोर नहीं हो पाता है। तो इस तरीके से हमने हरी मिर्च को ले लिया है, इसे धो के मैंने अच्छे से कॉटन के कपड़े से सुखा लिया है और अब हम इसे काट लेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर करिएगा। तो हरी मिर्च को हम इस तरीके से कट कर लेंगे, डंठल को तोड़ के हटा देंगे और बीच से इस तरीके से इसे दो पार्ट में डिवाइड कर लेंगे और फिर इसके छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे। इस तरीके से छोटे पीसेस कट कर लेंगे। इसी तरीके से मैंने 250 ग्राम हरी मिर्च ली है तो मैं तकरीबन 200 ग्राम हरी मिर्च को इस तरीके से काट लेती हूँ, उसके बाद आपको दिखाती हूँ। देखिए, मैंने 200 ग्राम हरी मिर्च को इस तरीके से काट लिया है। हरी मिर्च को काट लिया है तो अब हम जो 50 ग्राम हरी मिर्च बची है उसके डंठल को तोड़ के अलग कर लेते हैं। देखिए, मैंने हरी मिर्च, लहसुन और अदरक सबको तैयार कर लिया। हरी मिर्च के डंठल को मैंने तोड़ लिया है, लहसुन को मैंने छील लिया है और अदरक को भी मैंने अच्छे से छील के और साफ कपड़े से पोंछ लिया है। ध्यान रखें कि किसी में पानी ना हो, आप इस चीज़ का ध्यान रखें। अगर आप गीला है तो आप इसको थोड़ी देर धूप दिखा दें, आधा एक घंटा, तो ये अच्छे से सूख जाएगा। उसके बाद हम एक चॉपर लेंगे, अपनी हरी मिर्च को इसमें डाल देंगे। सारी हरी मिर्च जो हमने साबुत रखा था, लहसुन जो हमने 100 ग्राम लहसुन लिया है तो उसमें से 50 ग्राम लहसुन मैं चॉप करने के लिए डाल दे रही हूँ। अदरक जो मैंने साबुत रखा था, थोड़ा सा अदरक मैंने काट लिया है और थोड़ा मैंने बचा के रखा था, तो जो मैंने काट लिया था उसे रहने देंगे और जो खड़ा अदरक था अभी हमारे पास उसको हम चॉपर में डाल के बारीक चॉप कर लेंगे। तो इस तरीके से हम चॉपर में डालेंगे और इसे बारीक चॉप कर लेंगे। अगर आपके पास चॉपर नहीं है तो आप ग्राइंडर में इसे पल्स मोड पे एक से दो बार चला के इस तरीके से फाइन चॉप कर लें। तो इसे हमने चॉप कर लिया है। अब हम इसे अपने मिर्च वाले में बर्तन में डाल लेंगे, जिसमें हमने हरी मिर्च को काट के रखा है, या फिर जिसमें हमें अचार बनाना है उस बर्तन में सारे चीज़ों को इकट्ठा कर लेंगे। इस तरीके से चॉप किया हुआ अदरक लहसुन डाल देंगे और जो हमने अदरक लहसुन बाकी बचा के रखा था उसे डाल देंगे। देखिए इस तरीके से हम सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, जो हमने चॉप किया था और जो हमने काट के रखा था। सबको अच्छे से मिक्स करने के बाद एक बार इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये अचार खाने में बहुत ही टेस्टी और बनाना बहुत ही आसान है, बस आधे से एक घंटे में बनकर तैयार हो जाता है। और इसे आप एक दो दिन धूप दिखा दीजिए, उसके बाद ये खाने के लायक हो जाता है। तो अब हम इसमें नमक डालेंगे। आपको पता ही होगा कि अचार में नमक थोड़ा ज़्यादा पड़ता है, क्योंकि अचार में नमक इसलिए ज़्यादा डालते हैं क्योंकि एक तो अचार खट्टा होता है तो उसके कारण नमक प्रिजर्वेटिव का भी काम करता है और नमक थोड़ा ज़्यादा पड़ता है खट्टी चीज़ों में, ताकि नमक बैलेंस हो जाए। तो मैंने इसमें टोटल तीन टेबल स्पून नमक डाला है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इसे थोड़ी देर धूप में रख देते हैं और तब तक हम अपने मसाले को बना लेते हैं। तो देखिए अब हम अचार के मसाले के लिए तैयारी करेंगे। तो सबसे पहले मैंने एक प्लेट लिया है, उसमें हम अपने मसाले को निकाल लेते हैं। दो चम्मच मैंने सौंफ ली है, आधा चम्मच मैंने मेथी लिया है, एक चम्मच मैंने धनिया के बीज लिए हैं, उसके बाद आधा चम्मच मैंने अजवाइन लिया है, उसके बाद हम आधा चम्मच ही मैंने इसमें साबुत जीरा लिया है, दो चम्मच मैंने सरसों के दाने लिए। सरसों आप कोई सा भी ले सकते हैं, काला या पीला। अगर आपको सरसों नहीं है आपके पास तो आप राई के भी दाने ले सकते हैं। आधा चम्मच मैंने कलौंजी ली है। कलौंजी मैंने आधा चम्मच इसलिए लिया है क्योंकि थोड़ी सी कलौंजी मैं अचार में साबुत डालूँगी। एक कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई को मैंने गैस पे रख दिया है और मसालों को हम पाँच से सात मिनट धीमी आंच पे रोस्ट कर लेंगे ताकि मसालों में जो नमी होती है वो ख़त्म हो जाएगा और मसाले हमारे अच्छे से भुन जाएंगे। ध्यान रखिए कि मसालों को धीमी आंच पे भुनना है, नहीं तो मसाले तुरंत जल जाएंगे। तो इसलिए अच्छे से हम इसे धीमी आंच पे पाँच से सात मिनट हमेशा चलाते हुए भून लेंगे। देखिए मसालों का कलर चेंज हो गया है, मसाले हमारे अच्छे से भुन गए हैं। तो अब मैं इसे एक बर्तन में निकाल लेती हूँ और निकाल के इसे ठंडा कर लेंगे। तो इसे हम वापस से एक बर्तन में निकाल लेंगे और इसे दो चार मिनट ठंडा कर लेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसका एक दरदरा पाउडर बना लेंगे। देखिए ग्राइंडर जार में डाल दिया है और इसका मैं एक दरदरा पाउडर बना लूँगी। देखिए इस तरीके से मैंने दरदरा इसे पीस लिया है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है। अब जब मैंने मसालों को पीस लिया है तो मैं इसमें 250 ग्राम मस्टर्ड ऑयल ले रही हूँ कढ़ाई में और इसे भी हम अच्छे से गर्म कर लेंगे जब तक कि इसमें हल्का धुआं नहीं आने लगता है। अच्छे से गर्म कर लेंगे और उसके बाद इसे भी हम ठंडा करेंगे पहले, उसके बाद हम अचार में मिक्स करेंगे। ध्यान रखिए कि गरम-गरम इसे मिक्स नहीं करना है, ठंडा करके मिक्स करना है। तो इधर हमारा अचार आप देख सकते हैं नमक इसमें मिक्स हो गया है। तो अब हम इसमें एक चम्मच सौंफ साबुत डालेंगे और आधा चम्मच मैं इसमें ये कलौंजी डाल रही हूँ। उसके बाद इसे हम मिक्स कर लेंगे। इन दोनों का फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। इसमें मैं आधा चम्मच अजवाइन भी डाल देती हूँ और इसे भी साबुत मिक्स कर लेंगे। साबुत डालने से ये इसका फ्लेवर बहुत अच्छा आता है तो आप ज़रूर साबुत डालिएगा। कलर के लिए हम अचार में हल्दी डालेंगे और जो हमने मसालों को दरदरा पीस के रखा है, सारे मसाले इसमें डाल देंगे। देखिए, इस तरीके से मैंने सारे मसाले डाल दिए हैं। अब उसके बाद हम इन्हें मिक्स कर लेंगे। देखिए, इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि अचार में मसाले अच्छे से मिक्स हो जाए। मैंने फटाफट से इसे मिक्स कर लिया और मिक्स करने के बाद अब हम इसमें ऑयल डालेंगे। ऑयल हमारा अच्छे से ठंडा हो गया, आप देख सकते हैं। तो इसमें आधा ऑयल मैंने डाल दिया है और इसे मिक्स कर लेंगे। देखिए, अचार को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं अभी अचार कितना अच्छा दिख रहा है। मुंह में पानी आ रहा है अचार को देख के मेरे। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसे एक जार में डालेंगे। तो सबसे पहले मैंने एक जार ले लिया है, कांच का जार है, आप चाहें तो प्लास्टिक ले सकते हैं। और जार को अच्छे से धो के गर्म पानी से और मैंने अच्छे से सुखा लिया है। ध्यान रखिए कि इसमें पानी ना हो और उसमें अपने सारे अचार को फिल कर लिया है। अचार में हमने तेल आधा ही डाला था, आधा जो मैंने बचा के रखा था उसे अब हम ऊपर से डाल देंगे। देख सकते हैं आप, हमारा अचार एकदम बनकर रेडी है। इसे दो से तीन दिन तक हम धूप दिखाएंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और दो से तीन दिन बाद अचार खाने के लिए रेडी है।